अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome to my channel. आज की हमारी रेसिपी है chicken biryani, chicken tikka biryani. देखिए कितनी कितनी यम्मी लग रही है है ना। स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक किलो चिकन लिया था। आप इसमें बोनलेस चिकन भी ले सकते हो, लेकिन मैंने ऐसे ही लिया था हड्डी वाला। और मैंने हल्दी पाउडर डाला है इसमें आधा चम्मच, और इसमें कुछ ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं किए मैंने। और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। तो आप देखिएगा ज़रूर पूरी रेसिपी, थोड़ी बड़ी थोड़ी लंबी वीडियो है, लेकिन आप पूरी देखिएगा। और ये मैंने टिक्का मसाला जो बनाया था ना, वो है, ये मैंने ढाई चम्मच डाला है इसमें। टिक्का मसाला जो मैंने आप, मेरे चैनल पे आपको उसकी रेसिपी मिल जाएगी। और ये मैंने नमक डाला है, नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। मैंने एक चम्मच नमक डाला है इसमें। और मसाले की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। और ये मैंने कॉर्नफ्लावर डाला है, कॉर्नफ्लावर दो चम्मच डालना है हमको, ये देखिए। और मैदे का आटा भी दो चम्मच डालना है हमको। और अदरक लहसुन पेस्ट लगेगा, यानी जिंजर गार्लिक पेस्ट लगेगा इसमें, वो मैंने तीन चम्मच डाला था। ये देखिए मैं मैदा डाल रही हूँ दो चम्मच। उसके बाद मैं अदरक लहसुन पेस्ट डालूँगी, वो मैंने तीन चम्मच डाला है। ये हमको टिक्के के लिए डालना है इतना मसाला, और हमारी biryani के लिए अलग मसाला लगेगा। तो ये टिक्के का मसाला है। चिकन के हिसाब से ही आप नमक और मिर्ची डालना है, इसमें ज़्यादा नहीं डालना है। तीन चम्मच मैंने अदरक लहसुन पेस्ट डाला है। और अच्छे से सब मिला लेंगे हम इसको। और इसमें मैंने दही भी डाला था तीन चम्मच, ये देखिए होममेड दही है। दही की भी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। ये सब मिक्स कर लेना है और इसको दो से तीन घंटे के लिए मैरिनेट के लिए रखना है हमको, तभी हमारी biryani tikka biryani अच्छी बनेगी। अच्छे से सब मिक्स कर लेना। और इसमें मैंने फूड कलर डाला है। अब टिक, tikka biryani बिना फूड कलर के मज़ा नहीं आएगा, तो आप फूड कलर इसमें यूज़ कर सकते हो, कभी-कभी यूज़ कर ले। हाँ, हमेशा यूज़ करना नहीं चाहिए, अच्छा नहीं रहता, हानिकारक रहता है। लेकिन कभी-कभी कोई कोई ऐसी रेसिपी रहती है जो बिना कलर के मज़ा नहीं आता है उसमें। ये देखिए मैंने फूड कलर डाला है और अच्छे से मिक्स करने के लिए रख दूँगी, मैरिनेट करने के लिए। दो घंटे, कम से कम दो घंटा आपको रखना है इसको मैरिनेट के लिए।
तब ये बराबर से मसाले इसमें एब्जॉर्ब हो गए। ये देखिए दो घंटे हो चुके हैं। अब मैं इसको एक कढ़ाई में तेल मैंने गरम कर लिया था, इसको फ्राई कर लूँगी। जैसे tikka, chicken tikka फ्राई करते हैं वैसे ही फ्राई फ्राई करना है हम, हमको इसको। ये देखिए हो चुका है, अब मैं निकाल लूँगी इसको और हम दूसरी तैयारी करते हैं अभी, आगे का प्रोसीजर करेंगे। ये देखिए मैं निकाल निकाल दिया मैंने इसको, ये फ्राई हो चुका है। देखिए कलर देखिए इसका। अब आगे का प्रोसीजर हम ये करेंगे। हमने, मैंने बासमती चावल लिए थे, ये मैंने आधा किलो ही लिए हैं। tikka biryani में चिकन ज़्यादा लगता है और चावल कम लगते हैं। ये देखिए आधा किलो चावल लिए और मैंने इसको भीगने के लिए रख दिया था आधे घंटे के लिए। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी और पानी एक्स्ट्रा डालना है हमको, क्योंकि पानी निकालना है इसमें, ये पानी में नहीं पकेंगे, स्टीम करना है चावल को हमको, क्योंकि biryani के लिए स्टीम चावल ही यूज़ होते हैं। अब इसमें मैं नमक डालूँगी और नमक भी हमको ज़्यादा डालना है, यानी दो चम्मच डाले हैं तो उसमें चार चार चम्मच डाला डाला था मैंने, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, पर एक्स्ट्रा ही डालना है तो क्योंकि इसका पानी हम फेंकने वाले हैं, इसलिए दो तेज़ पत्ते, तीन काली मिरी, एक बड़ी इलायची और दो हरी इलायची मैंने इसी में डाली थी और एक चम्मच तेल भी डाला था जब मैंने इसको बॉईल करने के लिए रखा था राइस को, चावल को। और ये मैंने बासमती चावल लिए थे और ये जो मैंने फ्राई किया था ना चिकन, वही ऑयल इसमें यूज़ किया है, रीयूज़ किया है, तो आप भी कीजिएगा, वेस्टेज क्यों करना है हमको, इसीलिए मैंने वही तेल लिया था। और ये तेल डालने से एक ये अच्छी बात होगी कि जो हमारी biryani है और टेस्टी लगेगी, कलरफुल लगेगी इसकी वजह से, ये तेल की वजह से। ये देखिए एक फूल, दो तेज़ पत्ते, एक दालचीनी का टुकड़ा और दो हरी इलायची मैंने इसमें डाली थी। ये हम biryani का बघार कर रहे हैं और मैंने चार बड़े साइज़ के प्याज कट करके ले लिए थे। प्याज इसमें ज़्यादा लगेंगे हमको, तो प्याज कट करके ले लिए थे मैंने और इसको फ्राई कर लेंगे। देखिए फ्राई हो चुके हैं। इसके बाद हम बाकी के मसाले डालेंगे। ये मैंने अदरक लहसुन पेस्ट डाला है दो चम्मच और इसका कच्चापन जाने तक इसको भून लेंगे। ये देखिए अच्छे से भून लेंगे इसको ताकि इसका कच्चापन सब हट जाए अदरक लहसुन पेस्ट का। इसके बाद जो बाकी के मसाले हम वो डालेंगे।
दो टोमेटो कट करके ले लिए थे मैंने, ये डाले हैं इसमें और इसको भी अच्छे से मिला लेना है जब तक ये टोमेटो अच्छे से गल ना जाए हमारे। और ये मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर डाला है और ये भी अच्छे से मिला लेंगे। और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। मैंने एक चम्मच डाला था, ये मसाले का नमक है हमारा। चिकन का तो हमने ऑलरेडी डाल दिया था और चावल का भी हमने अलग से डाल दिया था। और हल्दी पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिएगा। और मैंने इसमें biryani मसाला, होममेड biryani मसाला डाला था, तो उसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। ये देखिए, ये होममेड है biryani मसाला, ये मैंने इसमें डेढ़ चम्मच डाला था। इसकी रेसिपी इसके बाद मैं आपको अपलोड कर दूँगी। इससे बहुत बहुत टेस्टी बनता है biryani, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अच्छे से सब मस, मसाले मिला लेंगे। और ये मैंने दही डाला है, कुछ 200-250 ग्राम के करीब दही था, यानी पाव किलो दही। इसमें दही ज़्यादा डालना है, दही और प्याज इसमें हमको ज़्यादा लगेगी। और अच्छे से मिला लेना है जब तक कि दही तेल ना छोड़ दे। ये देखिए, और बताइएगा ज़रूर कमेंट करके कि कैसी लगी रेसिपी। और उसके बाद मैंने हरा धनिया कट करके लिया था, वो मैंने डाला है। और ये चिकन मैंने फ्राई कर लिया था, जो आपको बता दिया था, वो मैं इसमें डाल दूँगी। पूरे पीसेस डालने हैं हमको और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि सब अच्छे मसाले और चिकन हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये tikka biryani है, अगर सादी biryani आपको देखनी है तो उसकी रेसिपी डाल दूँगी मैं। ये tikka biryani है, इसकी रेसिपी थोड़ी अलग है, इसलिए आप ये भी ट्राई कीजिए, ये भी बहुत टेस्टी बनती है। ये देखिए, थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया है और अच्छे से इसको पाँच सात मिनट ही पकाएंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे क्योंकि चिकन हमारा पक चुका था। अब ये देखिए, हमारे राइस भी हो चुके हैं। ये देखिए, इसके पा, इसका पानी अब निकाल लेंगे हम। देखिए, अब मैं जैसे बता रही हूँ वैसे ही कीजिएगा, परफेक्टली आपकी भी biryani ऐसे ही बनेगी। और मैं थोड़ा सा आधा चिकन निकाल दूँगी, जैसे लेयर टाइप बनाते हैं वैसे बनाई थी मैंने, तो आधा चिकन मैंने निकाल लिया था और आधा चिकन उसी बर्तन में रखेंगे हम। ये देखिए, और इसमें फिर आधे चावल डालेंगे। चिकन आप आधा निकाल लीजिए, देखिए मसाले के साथ निकालना है, चिकन चिकन नहीं निकालना है। और उसके बाद जो चावल थे हमारे वो भी हम आधा डालेंगे इसमें, पूरे नहीं डालने हैं ये भी। ये देखिए, जैसे आपको बता रही हूँ आप वैसे ही बनाइएगा, परफेक्टली बनेगी। और मैं बार बार आपको रिमाइंड इसलिए कराती हूँ ताकि आपको परफेक्टली आपकी रेसिपी भी बने, जैसे कि मेरी बनी है।
और इसके बाद मैं घी डालूँगी, ये देसी घी है। अगर आप बाहर से लेना चाहो तो बाहर का भी डाल सकते हो, वो मैंने एक चम्मच डाला था इसमें। और ये बाकी का जो हमारा चिकन का और मसाला था, वो डाला है मैंने। और इसको बराबर से फैला लेंगे। और उसके बाद जो बचा हुआ चावल है वो डालेंगे ऊपर से, ये देखिए। और पूरा सब मिक्स करने के बाद इसको हमको पाँच सात मिनट दम पे रखना है, डायरेक्टली सर्व नहीं करना है। ये देखिए, जैसे बता रही वैसे ही करना। और एक चम्मच घी इसमें भी डालेंगे ऊपर से। और फूड कलर ले लिए थे मैंने, मेरे पास जो थे, येलो कलर, ऑरेंज कलर और ग्रीन कलर, वो मैंने ऊपर से डाला था। ये देखिए घी डाला है मैंने और इसके ऊपर फूड कलर डालूँगी। और रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। और ईद पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये biryani और मुझे बताइएगा कि कैसे बनी। ये देखिए, और मैं ऊपर से हरा धनिया और प्याज मैंने फ्राई करके ले लिए थे, वो डाले थे। और हमारी biryani रेडी हो चुकी है। ये देखिए, पाँच सात मिनट हमको इसको रखना है दम पे। ये देखिए, अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। लग रही है ना टेस्टी, यम्मी, तो बनाइए और बताइए मुझे। और भी अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए, कलरफुल लग रही है ना, देखिए, बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट में और लाइक ज़रूर कीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ।
For watching, keep supporting. अल्लाह हाफिज़।